Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम जो बात करने वाले हैं वो बात करेंगे हम सौर मंडल या Solar सिस्टम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे अच्छे से कि सौर मंडल क्या है, Solar सिस्टम क्या है। यूजुअली हम लोग इसे जानते हैं, लेकिन उससे जो क्वेश्चंस बनते हैं उन्हें हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोग जो ग्रह हैं उनके बारे में जान लीजिए, उनके नाम सबसे पहले आप लोग देख लीजिए। तो बुध, बृहस्पति आपका, सॉरी ये आपका हो जाएगा बुध हो गया, शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया और फिर मंगल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों का शॉर्ट में जो है वो इंग्लिश में दिया हुआ है, और शॉर्टकट अगर आप लोग हिंदी में चाहते हैं कि शॉर्टकट क्या होगा इसका, तो मैं वो भी आप लोगों को अभी बता दूंगा। लेकिन पहले आप लोग एम ओ एम जेसन इस तरह से आप लोगों से याद रखना है। इस तरह से अगर आप लोग याद रखेंगे तो आपको चार चार करके आप लोगों के पास में आठ ग्रह हो गए, ठीक है। तो आप लोगों को दो क्वेश्चन हो जाएंगे यहाँ से, दो तीन क्वेश्चन इसी तरीके से यहीं पे सॉल्व हो जाएंगे आपके। एक कि जो सन है उससे दूरी के क्रम में ये लगाए गए हैं, ठीक है। सबसे पहले आपका मरकरी आता है, फिर वीनस आता है, फिर अर्थ आता है, फिर मार्स आता है, ठीक है। चार तो ये हो गए। अब आउटर ग्रह कौन कौन से हैं आप लोगों के? जुपिटर हो गया आपका, सैटर्न हो गया, यूरेनस हो गया और नेपच्यून हो गया, ठीक है। तो एक चीज़ तो आपकी, दो चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई। एक, सारे ग्रहों के नाम आप लोगों को याद हो जाएंगे इजीली। दूसरी चीज़ ये है कि हमारा जो डिस्टेंस है वो पता चल जाएगा आपको कि सबसे नज़दीक कौन सा है और सबसे दूर कौन सा है। तीसरी चीज़ आप लोगों को ये पता चल जाएगी कि किन्हें इनर प्लैनेट्स, आंतरिक ग्रह, ठीक है, इन्हें हिंदी में बोलते हैं हम आंतरिक ग्रह, ऊपर भी हम अभी डिस्कस करेंगे। तो जो इंग्लिश वाले हैं वो इसे नोट डाउन कर ले, हिंदी में ऊपर आप लोगों को बता दूंगा। आउट आउटर जो होते हैं वो बाह्य ग्रह होते हैं, ठीक है। तो दो तीन क्वेश्चन आप लोगों के इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं कि सबसे पास का कौन है तो मरकरी है, सबसे दूर का कौन है वो नेपच्यून है, ठीक है। और आपके इनर और आउटर पूछे जाएंगे, आंतरिक और बाह्य ग्रह पूछे जाएंगे और लिस्ट आप लोगों के पास आ जाएगी। अब दूसरा जो मैंने आप लोगों को बताया था कि आंतरिक और बाह्य ग्रह क्या होते हैं, तो ये आप लोग इस तरह से देख सकते हैं। और इसी तरीके से ये आप लोग सिंपल सा इस तरह से ब श प म, इस तरह से ब श प म, ठीक है, और ब्रश ब्रश अव, ठीक है, ब्रश, देखिए ब्रश अब, तो अब ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो ये देखिए कि आप लोगों के पास में दो चीज़ें एक जैसी हैं और पीछे आप लोगों को याद रखना है इन चीज़ों को। तो इस तरह से बस एक बार आप लोग इसे ध्यान से देखेंगे तो आपको एक जो सीक्वेंस है वो याद हो जाएगा। और सीक्वेंस याद रखना जरूरी है क्योंकि उससे एक दो क्वेश्चंस आप लोगों के आ, याद हो जाते हैं आप लोगों को। और कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से इसका फ़ायदा क्या है सीक्वेंस याद रखने का, अभी थोड़ी देर में। अब देखिए दूरी के क्रम में हम लोग जान चुके हैं ये वाला। अब इसमें एक और चीज़ आप लोगों की है कि आकार के क्रम में कि जो सबसे बड़ा है वो क्या है आप लोगों का, बृहस्पति है, ठीक है। उसके बाद शनि है, फिर अरुण है, फिर वरुण है, इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। तीसरा जो आता है वो पूछा जाता है कि जो आप लोगों के ग्रह हैं उनमें उपग्रह के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो बुध का कोई उपग्रह नहीं है, फिर जो शुक्र है उसका कोई उपग्रह नहीं है, तो जो दो हैं शुरुआत के उनका उपग्रह नहीं है। फिर आप देखेंगे कि ये आ रहा है आपका जीरो जीरो वन टू, इसके हिसाब से करेंगे आप, ठीक है, ये इसके हिसाब से नहीं, इसको हटा दीजिएगा। अब आप लोग ये याद रखेंगे कि जो आप लोगों का शॉर्टकट चल रहा है, मीन्स जो ये वाला आप लोगों का चल रहा है, ठीक है, इसके हिसाब से चल रहा है। तो ये हो गया आपका ज़ीरो, ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया वन, फिर ये हो गया आपका टू। तो मंगल के आपके दो हैं, फाबोस और डिमोस, ठीक है, फाबोस और डिमोस। तो मैंने आप लोगों को जैसे कहा है कि बहुत सारी चीज़ें हमने कभी सुनी नहीं होती है, तो आप लोग क्या करेंगे कि कई साइंस स्टूडेंट्स होंगे, कई बार चीज़ें दिमाग से निकल जाती हैं जिन्होंने जियोग्राफी यूजुअली पढ़ी नहीं है। तो आप लोग क्या करेंगे, Phobos Deimos, Phobos Deimos, Phobos Deimos, ये किस चीज़ का है ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो ये है आपके मंगल के ग्रह, फाबोस और डिमोस। उसके बाद आ जाता है आपका बृहस्पति। बृहस्पति के 79 है, लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि सबसे बड़ा जो उपग्रह है वो कौन सा है, तो आपका गैनीमेड है। तो गैनीमेड क्या है, आपका सबसे बड़ा उपग्रह है सभी में से मिला के, ठीक है। अगला चलते हैं, उसमें आता है आपका शनि। शनि में क्या है आप लोगों का 62 ग्रह हैं, तो 62 उपग्रह यहाँ पर हैं इनके, और मून आप लोगों के कितने हैं, 62 हैं। अब आगे चलते हैं आप लोगों को कि आ, अगर आप लोगों को ये याद आ गया तो जैसे हम शनि में दान देते हैं, ठीक है, सैटरडे को हम दान देते हैं ना शनि महाराज को, तो हम लोग क्या करेंगे कि हम बोलेंगे कि मैंने 62 रुपीज़ क्या किए हैं, दान दिए हैं। आगे चलते हैं, अरुण के कितने हैं, 27 है, और वरुण के कितने हैं, 14 हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं आप लोगों के। पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा है, आप लोगों को पता चल चुका है कि कौन सा है आप लोगों का। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि जो पृथ्वी है, यहाँ पे पृथ्वी से सबसे नज़दीक पूछा जा रहा है, तो सबसे पृथ्वी से सबसे नज़दीक कौन सा है, शुक्र है, ठीक है। इसीलिए दोनों को क्या कहा जाता है, सिस्टर्स भी कहा जाता है, और नीचे हम अभी देखेंगे इसको, तो इन दोनों को क्या कहा जाता है, सिस्टर्स भी कहा जाता है, क्योंकि जो शुक्र ग्रह है लगभग बराबर है। सूर्य अपनी धुरी पर, जो सन है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ घड़ी की विपरीत दिशा में घूर्णन करता है। कि अगर हम सूर्य की बात करें तो ये क्या करता है आप लोगों का जो घड़ी के विपरीत, अगर हम बात करें कि इधर हो गया आपका, ये तो हो गया आपका क्लॉकवाइज, तो ये एंटी क्लॉकवाइज क्या करता है, रोटेशन करता है, ठीक है।
पृथ्वी और अन्य ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं और जो पृथ्वी है और बाकी ग्रह हैं वो सभी क्या करते हैं, सूरज के चार चारों ओर घूमते हैं। यही हमें ध्यान रखना है। लेकिन एक जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि कई बार हमारे दिमाग में रह जाती है बात कि जो सूर्य है वो स्टेबल है, ठीक है, लेकिन स्टेबल वो सिर्फ किस चीज़ के लिए है, पृथ्वी या अन्य चीज़ों के लिए, ठीक है। लेकिन जो सूर्य है वो हमारे आकाश गंगा की आकाश गंगा है उससे उसकी क्या कर रहा है, परिक्रमा कर रहा है। तो आप लोग लिखेंगे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, let's see कि आप लोगों को पिछली वीडियो का याद है या नहीं है कि हमारी जो आकाश गंगा है वो उसका नाम क्या है। शुक्र और अरुण को छोड़कर बाकी सभी सारे ग्रह भी सूर्य की भांति पश्चिम से पूर्व की तरह घड़ी की उल्टी दिशा में घूमते हैं। कहने का मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज सारे, अगर लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं, दो ही क्या हैं आप लोगों के ग्रह ऐसे हैं जो क्लॉकवाइज घूमते हैं। कौन कौन से? एक तो आपका शुक्र हो गया, वीनस हो गया, ठीक है, और अरुण हो गया। दोनों के दोनों क्या घूम रहे हैं, इधर को घूम रहे हैं। लेकिन बाकी के सारे जो ग्रह हैं वो आपके एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। अब आ जाते हैं कि पूरे जो हमारे आठ ग्रह हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो जो सूर्य है उसका अगर हम डायमीटर की बात करें तो डायमीटर कितना है उसका, thirteen ninety two two hundred, thirteen ninety two two hundred. तो ये फ़ोन नंबर है, अगर आपको सन को बात करनी होगी तो थर्टीन नाइन्टी टू टू हंड्रेड, ठीक है। तो आप लोगों को इस तरह से याद करना है, one three nine two two zero zero, इस तरह से आप लोगों को याद करनी है, one three nine, one three nine two two zero zero. तो ये सन का आप फ़ोन नंबर मान के चल सकते हैं। और अगर हम पृथ्वी की कंपैरिजन करें, जो अर्थ है उसका कंपैरिजन करें सूर्य से, तो ये कितना है, वन टेन हम कहेंगे कि गुणा उसका क्या है, ज़्यादा व्यास है या उसका डायमीटर है। प्रॉक्सिमा सेंचुरी के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ। प्रॉक्सिमा सेंचुरी क्या है, एक जो तारा है वो सबसे नज़दीक रहता है, स्टार है, और वो हमारे सौर मंडल के सबसे नज़दीक है। और वो कितने में, four point two five two four light year के दूरी पर है। सूर्य में परमाणु, यहाँ पे ध्यान रखना है आप लोगों को कि यहाँ पे परमाणु संलयन होता है, एटॉमिक फ्यूजन होता है। कहने का मतलब ये होता है कि एटॉमिक फ्यूजन और तो दो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई, एक तो फ्यूज़न होता है, एक फिजन होता है, ठीक है। फिजन का मतलब है आप लोगों का विस्फोट, और फ्यूज़न जो है वो मिलता है। तो हम, हमें याद रखना है कि जो सन के अंदर जो हो रहा है, ठीक है, वो क्या हो रहा है आप लोगों का एटॉमिक फ्यूज़न हो रहा है, संलयन हो रहा है वहाँ पे। और उसके बाद है आप लोगों का हाइड्रोजन, हीलियम, तो जो मेन जो एलिमेंट है वो है आप लोगों का वहाँ पे जो फ्यूज़न हो रहा होता है, हीलियम का हो रहा होता है। और हाइड्रोजन है आप लोगों का कितना, 71% वहाँ पे। हीलियम है two twenty six point five zero, carbon है आपका one point five, nitrogen oxygen और अदर गैसेस are one percent. तो फ्यूज़न जो हो रहा है वो इन गैसेस का हो रहा है, तो आप लोगों को याद रखना है उसमें। और इसी से क्या हो रही है, एनर्जी निकलती है, जो एनर्जी निकलती है वो हम हम तक पहुंचती है। बाहरी सतह का तापमान अंदर से कम होता है और सूर्य का जो केंद्रीय भाग है उसे क्रोड कहते हैं। तो जो अगर हम सन का पूरा मान ले इस तरह से, तो जो सेंटर होता है उसको हम क्या कहते हैं, क्रोड कहते हैं। ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। और जो तापमान है वो अंदर से कम होता है। अगर हम यहाँ देखें कि ये जो है यहाँ क्या है, ज़्यादा होगा, जो टेम्परेचर होगा वो ज़्यादा होगा, और बाहर जो होगा वो क्या होगा आपका कम होगा। ये आप लोगों को याद रखना है। सूर्य का जो आंतरिक सतह का तापमान है वो आप लोगों का one point five into one zero seven degree centigrade है, और सूर्य की बाहरी सतह का तापमान सिक्स थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड है। सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट और ट्वेंटी सेकंड का समय लगता है। ये ये आप लोगों को नोट डाउन करना है। तो सन के बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन है आप इसमें माइंड मैप बना सकते हैं, एट ट्वेंटी, क्योंकि माइंड मैप बनाने से क्या होता है कि हम काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को याद रख सकते हैं। और जो बाहरी हिस्से को हम प्रकाश मंडल कहते हैं, ध्यान रखिए कि जो बाहरी जो हिस्सा होता है सन का उसे हम प्रकाश मंडल कहते हैं, और जो अंदर का होता है उसको क्रोमोस्फीयर कहते हैं। सन के बारे में आप लोग पेन से नोट डाउन कर लीजिए, कुछ चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को पीडीएफ में नहीं लिखी हुई हैं तो आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को कह दिया कि क्रोमोस्फीयर जो है वो तो आप लोगों का क्या है, इनसाइड आप लोगों का क्या है, आप लोगों का ये क्रोमोस्फीयर है आप लोगों का, ठीक है। जो बाहर ये लाइट दिखती है इसको हम फोटोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है, फोटोस्फीयर बोलते हैं, फोटोस्फीयर <clears throat> सॉरी फोटोस्फीयर या प्रकाश मंडल, हिंदी में क्या कहेंगे, प्रकाश मंडल। क्रोमोस्फीयर को क्रोमोस्फीयर याद रखिए। उसके अलावा एक चीज़ ऐसा है कि जब सूर्य का जो बाहर वाला हिस्सा है, सूर्य ग्रहण होता है तो सूर्य ग्रहण में क्या होता है, ये जो बाहर वाली जो चीज़ है यही सिर्फ दिखाई देती है, तो उस टाइम इस चीज़ को कोरोना कहा जाता है। तो कोरोना से आप लोगों को याद भी रहेगा, ठीक है। कोरोना ने बहुत परेशान भी किया है। तो कोरोना इसको क्या कब कहा जाता है कि जो बाहरी सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देता है। उसके अलावा जो ये सन की जो हमें इस तरह से दिखाई देता है, फोटोस्फीयर जिस चीज़ से बनता है उसको सोलर फ्लेयर भी बोला जाता है, ठीक है, ध्यान रखिए सोलर फ्लेयर, इसको आप लोग लिख भी लीजिए, ठीक है, ये सारे नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट रख लीजिए, क्योंकि ये आप लोग पीडीएफ में नहीं लिखे हुए हैं। कुछ चीज़ें हैं मैं भूल गया था इसको ऐड करना, लेकिन आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ, फिर आप लोग मुझे बाद में पूछेंगे कि ये चीज़ें क्या होंगी, तो इससे बेटर है कि आप लोग अभी या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो इन चीज़ों को लिख लीजिए। उसके अलावा जब ये आ, सन है, आ, यहाँ पे अब दोबारा से ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे ये सन है, अब ये सन की जो रेज हैं वो आएंगी अंदर, और वो एक टाइम के बाद हमारा जो वायुमंडल है, ठीक है, वायुमंडल में आएंगी, तो उस टाइम क्या होता है, आ, जब वो जो सन की रेज हैं वो वायुमंडल में आ जाएंगी, वायुमंडल में आते ही ये कलरफुल हो जाती हैं, ठीक है, तो कलरफुल जब ये हो जाती हैं तो आ, रंगीन जो प्रकाश बनता है, ठीक है, कलरफुल जो लाइट बनेगी उसको हम कहते हैं ऑरोरा लेह, ठीक है। तो इस घटना को या आप कह सकते हो ये जो बनता है उसे हम ऑरोरा, सॉरी लेह नहीं, ऑरोरा लाइट बोलेंगे, ठीक है, ऑरोरा लाइट आप लोगों को याद रखना है, ऑरोरा लाइट या रंगीन प्रकाश। तो ये हिंदी में भी एक्चुअल में कई बार ये आ जाता है कि ऑरोरा लाइट क्या है, तो इस तरह से आ, कई बार समझ में नहीं आता कि ये चीज़ क्या है। बहुत सिंपल घटना है, लेकिन आ, कई बार पूछ ली जाती है कि ऑरोरा लाइट क्या चीज़ है। अब क्या है, इसे आप लोगों को थोड़ा सा एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि यहाँ पे दो टर्म आते हैं कि ये कभी उत्तरी ध्रुव पर और कभी ये दक्षिणी ध्रुव पर, मीन्स नॉर्थ और साउथ पोल पर, ठीक है। तो नॉर्थ पोल पर अगर हम बात करें, नॉर्थ पोल मीन्स उत्तरी ध्रुव, और साउथ पोल, तो साउथ पोल पे क्या कहते हैं इसको और नॉर्थ पोल पे क्या कहते हैं, तो इसको कहा जाता है नॉर्थ पोल पे कहते हैं हम ऑरोरा बोराइलिस। तो हमने ऑरोरा तो पीछे लिख लिया है, मैं यहाँ पे बोराइलिस लिख लेता हूँ, ठीक है। हिंदी में भी इसी तरह से होगा, इंग्लिश में भी इसी तरह से होगा, तो इसको हम बोलेंगे ऑरोरा बोराइलिस। और दूसरा जो है अगर इसको उधर होगा तो ये होगा आपका ऑरोरा ऑस्ट्रे ऑस्ट्रेलिस, ऑस्ट्रेलिस नॉर्थ पोल में क्या कहा हमने इसको, ऑस्ट्रेलिस, नॉर्थ पोल में बोराइलिस और साउथ पोल में ऑस्ट्रेलिस, इसके आगे ऑरोरा लगा हुआ है क्योंकि बात तो वही है। अब क्या होता है कि जो जहाँ से ये सौर सौर ज्वाला निकलती है, जैसे आप सन को वैसे तो देखा नहीं जा जा सकता, लेकिन क्या है कि सन से जो ज्वालाएं निकल रही हैं या जो फ्लेयर्स निकल रही हैं वहाँ पे ब्लैक धब्बे बन जाते हैं, ठीक है, ब्लैक स्पॉट्स बन जाते हैं, तो इनको सौर कलंक या सन स्पॉट कहा जाता है, सन स्पॉट। इतनी चीज़ें आप लोगों को इसमें याद रखनी है।
और आप लोगों को इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लर्न रहेंगी। और जो पूछा जाता है कि जो सन स्पॉट है, तो सन स्पॉट की जो गर्मी है वो कितनी रहती है, क्योंकि ये थोड़े से ठंडे होते हैं बाकी जगह के टेम्परेचर से, तो ये 1500 डिग्री सेल्सियस इनका क्या होता है, जो ब्लैक स्पॉट है उनका जो तापमान है या उनका जो टेम्परेचर है वो इसमें याद रहता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इसरो ने एक ग्रह भेजा था, सन के बारे में आप लोग याद रख लीजिए कि इसरो ने एक ग्रह भी भेजा था, उसका नाम था आदित्य, स्टडी करने के लिए, सन को करने के लिए। और ये किस चीज़ को करने वाला था, ये जो कोरोना था उसकी स्टडी करने के लिए था। तो बाकी चीज़ें आप लोगों को पता चल गई है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, धीरे-धीरे सारी चीज़ें देखते हैं। तो अब उसके बाद है आप लोगों के पास बुध, ठीक है। तो बुध में आप लोग देखेंगे कि बुध जो है वो सन के सबसे नज़दीक है, सूर्य के सबसे क्या है, नज़दीक है, निकटतम है। तो अगर आप छोटा सा एक हर एक ग्रह के लिए, हर एक प्लेनेट के लिए आप लोग क्या कीजिए, एक छोटा छोटे माइंड मैप बना लीजिए, ठीक है। तो उससे जल्दी आप लोगों को समझ में आ जाएंगी चीज़ें। तो आप देखिए सूर्य जो है, सूर्य से सबसे नज़दीक जो ग्रह है वो कौन सा है आप लोगों का, बुध है या मरकरी है। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे नज़दीक है, ठीक है। सबसे नज़दीक होने पर बुध ग्रह सबसे गर्म ग्रह नहीं है, क्योंकि इसमें क्या है, सूर्य के निकटतम होने के कारण इसका वायुमंडल जो है, ठीक है, वो क्या हो चुका है, इन्वायरमेंट जो है वो पूरा का पूरा खत्म हो गया। और इसमें क्या होता है कि जो इसकी हीट है वो क्या हो जाती है, सारी की सारी बाहर निकल जाती है। तो इस वजह से क्या है, ये ज़्यादा गर्म ग्रह नहीं है। सबसे छोटा भी है, सबसे छोटा हो गया, हमने देख लिया ऊपर लिस्ट में कि सबसे छोटा भी है और सबसे नज़दीक भी है। उसके बाद आती है कि इसमें जो परिक्रमा करने पे जितना दिन लगते हैं, तो इनको आप लोगों को थोड़ा सा लिस्ट बना लेना है कि जो ये रोटेशन करते हैं वो 88 डेज़ में करते हैं। और बुध जो अपनी धुरी पर घूमता है, मीन्स जो एक्सिस पे घूमता है, क्योंकि कोई भी ग्रह है वो दो तरह से हो, रोटेट हो रहा होता है, अपनी जगह पर रोटा, रोटेट हो रहा होता है और दूसरा वो सन के चारों तरफ भी घूम रहा होता है। तो जो आपका मरकरी है उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो 88 दिन लगते हैं और दूसरा जो है वो अपनी जो घूमता है, अपनी एक्सेस पे घूम रहा है, ठीक है, वो कितने दिन में घूम रहा है, 59 डेज़ में। और बुध का कोई उपग्रह नहीं है, हम ऑलरेडी ऊपर देख चुके हैं, इसका कोई मून नहीं है। अब आ जाते हैं वीनस के पास में। वीनस क्या है, लगभग ये पृथ्वी के बराबर है, इसीलिए इसको सिस्टर भी कहा जाता है पृथ्वी की। और इसमें सी ओ टू बहुत ज़्यादा है जो कि लगभग 97 है, ठीक है। तो जो शुक्र है उसमें आप लोगों को क्या मिलेगा, सी ओ टू।
ठीक है। और इसको पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। इसे पूरा अगर हम सूर्य के चारों तरफ घूमने के दिन की बात करें तो 255 डेज लगते हैं, ठीक है। और अपने अगर एक्सेस की बात करें तो 243 आ, दिखती हैं। और जैसे कि हम जानते हैं कि ये आपका कहाँ से ईस्ट से वेस्ट की तरफ घूमता है, मीन्स घड़ी की दिशा में घूमता है। नेक्स्ट है आप लोगों का मीन्स क्लॉकवाइज घूमता है, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में आप लोग कुछ टर्म्स को समझ लीजिए, बाकी चीज़ें बराबर ही होती हैं, सभी लोगों को समझ में आ जाएंगी। और ये सबसे ब्राइटेस्ट भी है, सबसे चमकीला है, इसलिए इसे सुंदर का सुंदरता की देवी या मॉर्निंग स्टार सभी कहा जाता है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है इसमें। और जब शुक्र ग्रह का आप बनाएंगे, एक पेज में आप सिंपल सा बना लीजिए, वीनस लिख लीजिए और इस तरह से अपना छोटे-छोटे जो माइंड मैप है वो आप लोगों को तैयार करने हैं। उसके बाद आता है अर्थ। अर्थ के बारे में हम हमें पता है कि ये 365 डेज 6 our 48, 48 minute और 45.51 सेकंड लगते हैं। बहुत डिटेल में है, वैसे 365 डेज कॉमन रहता है, 6 आवर में उसमें पूछ लिया जाता है साथ में। और अगर ये, ये अपनी एक्सिस पे जो घूमता है, ठीक है, तो वो आपका 23.56 आवर में घूम लेता है। पृथ्वी अपनी अक्ष पर जो अपनी धुरी है वो बिल्कुल सीधी नहीं है, ठीक है। जो पृथ्वी का है वो बिल्कुल सीधा नहीं है। हम इसको अगले उसमें भी पढ़ेंगे डिटेल में कि किस तरह से ये अफेक्ट डालता है, किस तरह से वेदर चेंज होते हैं, किस तरह से और चीज़ें। जो 23.5 डिग्री है उस पर झुका हुआ है, ठीक है, इतना ये करीबन झुका हुआ है। आ, इसको नीला ग्रह है, ब्लू प्लेनेट भी इसको कहा जाता है। इसका रीज़न क्या है, 71 आपका क्या है इसमें परसेंटेज इसमें वाटर है। एक ही इसका मून है जो कि आपका हमें दिखता है, जो मून है हमारा, और ये पृथ्वी से 38400 किलोमीटर दूरी पर है, लगभग 4 लाख किलोमीटर। मंगल ग्रह, मंगल ग्रह क्या है आप लोगों का, आयरन ऑक्साइड इसमें ज़्यादा है, इसलिए इस वजह से ये क्या दिखाई देता है, लाल ग्रह दिखाई देता है, इसीलिए इसको लाल ग्रह भी बोला गया है। और मंगल को अगर हम उसकी एक्सिस पे घूमने की बात करें तो 24.6 आवर लगते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप इसका माइंड मैप बना के याद नहीं करेंगे चीज़ों को तो अब बहुत मुश्किल हो जाएगा चीज़ों को याद रखना, इसलिए माइंड मैप याद रखिए। एक तरह से सन का फ़ोन नंबर याद रख लीजिए, बाकी चीज़ों का जैसे मून का है डिस्टेंस उसे याद रख लीजिए, ठीक है। आ, मंगल को सूर्य की परिक्रमा कर, करने में कितना लगता है, 687 लगता है। अब जैसे ये 687 है तो आप लोगों को सिर्फ ये डिजिट ही कहीं पर लिखनी है, 687 हो गया, ठीक है, बाकी चीज़ें होंगी तो आप लाइन से उन चीज़ों को लिख सकते हैं। इसके दो ग्रह हैं, फाबोस और डिमोस हैं और मंगल ग्रह का आकार पृथ्वी से छोटा है। मंगल ग्रह पर निक्स ओलंपिया नामक एक पर्वत है जो आकार में माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचा है। तो ये पूछा जाता है कि निक्स ओलंपिया कहाँ है। अब इस तरह से पूछ लिया जाता है ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और मंगल ग्रह पर, ठीक है। तो निक्स ओलंपिया कहाँ है आप लोगों का? मंगल ग्रह पर है। ये एवरेस्ट से करीबन तीन गुना बड़ा है, ऊंचा है। बृहस्पति ग्रह जुपिटर, बृहस्पति सभी ग्रहों में सबसे बड़ा है, ऑलरेडी हम ये चीज़ देख चुके हैं। और ये दस घंटे में अपना जो है अपने अक्ष को पूरा कर लेता है, मीन्स घूम लेता है इतनी फास्ट। सभी ग्रहों में सबसे तेज घूमता है, तो देखिए सबसे बड़ा है, सबसे तेज है। बृहस्पति ग्रह का तापमान जो है वन थर्टी डिग्री सेल्सियस है। बृहस्पति ग्रह का जो सबसे सबसे अधिक सेवेंटी नाइन उपग्रह हैं। एक चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन आप लोगों को करना है, क्योंकि जो सैटर्न है, जो शनि ग्रह है, वो अब क्या है उसके 82 हो चुके हैं, ठीक है, जो लेटेस्ट है 82 हो चुके हैं। और जो बृहस्पति है अब वो सेकंड पर आ गया है। और बृहस्पति ग्रह जो है वो आप लोग अब आप लोगों को याद रखना है कि बृहस्पति अब सेकंड पे है, ठीक है, क्योंकि इसके 79 ही हैं और जो सैटर्न है उसके सिक्सटी टू हो चुके हैं, क्योंकि प्लस टू हो चुके हैं। और हो सकता है इस पीडीएफ में भी सिक्सटी टू ही लिखा हो, ट्वेंटी जो है वो नए मिल चुके हैं। तो इस तरह से ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को ये रट लेनी है या लिख लेनी है कहीं पर। और गैनीमेड जो है वो सबसे बड़ा है, ये भी याद याद रख लीजिए, जो गैनीमेड है वो सबसे बड़ा है और ये जो बुध ग्रह से भी बड़ा है, जो इसका मून है। सूर्य की परिक्रमा करने में बृहस्पति को बारह वर्षों का टाइम लगता है, मीन्स ट्वेल्व ईयर्स। अपनी एक्सिस में तो ये टेन डेज में ही घूम जाता है। बृहस्पति की तुलना सारे ग्रहों के वजन से भी टू पॉइंट फाइव गुना ज़्यादा भारी है। अब हम लोग आ गए हैं सैटर्न पे। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहला करेक्शन करवाया है कि इसमें अभी ट्वेंटी और मिल चुके हैं और ये फर्स्ट पे आ चुका है, एटी टू हो गए हैं, ठीक है। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है। और इसका जो सबसे बड़ा है वो टाइटन ग्रह उपग्रह है इसका। और जो रिंग्स हैं, ध्यान रखना है कि जो रिंग्स हैं वो सिर्फ एक ही ग्रह में है और वो आप लोगों का कौन सा है, सैटर्न में, ठीक है। तो ये सैटर्न में ही क्या है आप लोगों की रिंग्स हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये दूसरे स्थान पे है अगर हम आ, आकार के, ये साइज़ के अनुसार अगर हम बात करें तो। और दूसरी चीज़ है कि सूर्य से दूरी के अनुसार ये छठे स्थान पर है, मीन्स अगर डिस्टेंस पे देखा जाए तो सिक्स इसका ना प्लेस बनता है। यूरेनस की बात करें तो सूर्य की दूरी के अनुसार ये सातवां और आकार में तीसरा है, मीन्स इसका आकार काफ़ी बड़ा है और मीन्स साइज़ बड़ा है। और अरुण का हरा ग्रह भी कहा जाता है। अगर पूछा जाए कि ग्रीन प्लेनेट किसे कहा जाता है तो वो आपका कौन है, यूरेनस या अरुण को। और इसके अंदर कौन सी होती है, मीथेन है, ये ध्यान रखना आप लोगों को। हरा किसकी वजह से है, ये मीथेन की वजह से। इसके 27 क्या है, वो मून्स हैं। और अरुण अपने अक्ष में पूर्व से पश्चिम की तरफ घड़ी की दिशा में घूमता है, मीन्स क्लॉकवाइज घूमता है।
नेक्स्ट आपका वरुण, नेपच्यून। वरुण ग्रह जो है वो आठवां और आकार में चौथा है। वरुण के अगर हम बात करें मून्स की तो 14 है और वरुण की एज कितनी है? 14 है। आप इस तरह से याद रख सकते हैं। सूर्य के सबसे अधिक दूर होने के कारण इसे सबसे ठंडा है, मीन्स यहाँ तक सन का जो डिस्टेंस है वो वहाँ तक पहुँचती नहीं है, जो गर्माहट है या हीट है, तो इस वजह से। और सूर्य का पूरा चक्कर लगाने में इसको कुल 165 साल का समय लगता है, मीन्स 165 ईयर्स में एक टाइम पूरा कर पाते हैं। कुछ इससे जो हमारा Solar सिस्टम है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, उन्हें कर लेते हैं। तो सौर कितने ग्रह हैं ये आप लोगों को पता है। सबसे बड़ा ग्रह बात कर चुके हैं, सबसे छोटा ग्रह ये भी हम बात कर चुके हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, इसे थोड़ा सा जूम कर लीजिए तो आप लोग इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी जो है इस तरह से। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता था जब मैं खुद इसे याद कर रहा था इन पीडीएफ्स को बनाने के बाद में, तो वो काफ़ी अच्छा है। इस तरह से आप लोग कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। आ, कितने ग्रह हैं, कौन से आठ, कौन कौन से हैं, और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, सबसे पास कौन सा है, सबसे दूर कौन सा है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग क्या करेंगे, इसे प्रैक्टिस करेंगे और इससे आपको डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी हेल्प मिलेगी। खुद आप ट्राई कर सकते हैं इसके बाद। आ, सबसे जो ब्राइटेस्ट है वो कौन सा है, चमकीला। गर्म कौन सा है, गर्म सबसे ज़्यादा शुक्र ही है। कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है कि बुध जो है वो नज़दीक में है तो उस वही गर्म होगा। सबसे ठंडा कौन सा है, वरुण है। और लाल ग्रह जो है वहाँ क्यों क्या मिलता है, वहाँ पे आयरन ऑक्साइड है, ठीक है, इसलिए क्या है ये लाल दिखाई देता है। और लाल धब्बा प्रतीत होने वाला ग्रह कौन सा है, लाल ग्रह जो है वो आपका मंगल है। यहाँ पे आप लोग करेक्शन करना है। नीला ग्रह कौन सा है, पृथ्वी है। आ, क्यों दिखाई देता है, क्योंकि पानी की वजह से। हरा ग्रह कौन सा है, वरुण, वरुण है, क्योंकि यहाँ पे मीथेन ग्रह है, मीथेन है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। भोर का तारा मीन्स स्टार, मॉर्निंग स्टार किसको कहा जाता है, तो वीनस को कहा जाता है। इवनिंग स्टार भी वीनस को ही कहा जाता है। सबसे अधिक उपग्रह वाला कौन सा है, यहाँ पे आप लोगों को करेक्शन कर लेना है। ये आपका सैटर्न है, ठीक है। अभी क्योंकि सैटर्न टॉप पे आ चुका है, 82 हो चुके हैं, आप लोगों को होपफुली याद भी हो गया होगा। ये अब सेकंड पे है, जो बृहस्पति है वो सेकंड पे है। सबसे बड़ा जो उपग्रह है वो गैनीमेड है, और गैनीमेड किसका है, वो आप लोगों का बृहस्पति है। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो गैनीमेड। बृहस्पति किसका उपग्रह है, तो आपका बृहस्पति का। सबसे छोटा जो है वो डिमोस है। डिमोस फाबोस किसके थे, मंगल के हैं। तो डिमोस आप लोगों को याद रखना है कि डिमोस, ठीक है, डिमोशन, डिमोशन से डिमोस, क्योंकि डिमोशन हो रखा है, छोटा है। सौरमंडल के सबसे नज़दीक जो है स्टार वो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, बात कर चुके हैं ऑलरेडी। सबसे चमकीला तारा साइरस है। अपनी सबसे तेज जो घूमता है वो सबसे बड़ा ग्रह है, आप लोगों को याद रखना है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, बृहस्पति, 10 घंटे में घूम लेता है।
अपनी धुरी पर सबसे धीमे घूमने वाला जो है वो शुक्र है। और सूरज की सबसे तेज परिक्रमा करने वाला ग्रह कौन सा है आप लोगों का? बुध है। सबसे तेज, क्योंकि वो सबसे पास है तो सबसे तेज कर लेता है। धीरे परिक्रमा करने वाला आप लोगों का वरुण है, आ, तो वो 165 इयर्स उसे लगते हैं। ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बात कर चुका हूँ। लास्ट में एक और आप लोगों के पास में एक शॉर्टकट था, लेकिन इसे याद आप लोग अगर करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं। इंग्लिश में है, my very educated mother just served us nine pizzas. So Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. तो आप लोग इन्हें याद कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।